मेरा नाम है सुमेदा पाठक और मैं आज आप लोग को प्रेशर सोर्स या जिसे प्रेशर अलसर या बेच सोर भी कहते हैं उसके बारे में बताऊंगी ये क्या है इसका क्या इलाज है ये कैसे होता है और इसे कैसे बचा जा सकते प्रेशर सोर एक सकिन रिलेटेड प्रॉबलम है शाधारन सब्दों में कहे तो सकिन में दवाव के वज़े से घाव हो जाता है जिसे प्रेशर सोर कहते हैं सकिन का हमारे शरीर में बहुत बड़ा रोल होता है ये शरीर में नमी बनाए रखने में मदद करता है अल्ट्रा वॉयलेट रेज से बचाता है संशेशन में हल्प करता है और बॉड़ी टेंपरेचर मेंटेन करता है स्किन ये सारे फंक्षन ठीक तरीके से नहीं कर पाता संशेशन खतम हो जाता है या कम हो जाता है और स्किन बड़ी टेंपरेचर मेंटेन नहीं कर पाता जिसकी वज़े से प्रेशर सोर्स हो जाते है प्रेशर सोर शरीर के जोड़ो वाले हिस्सों में होता है जैसे कि नी, एंकल, एल्बो, शोल्डर, टेल बॉन या फिर और किसी जगह जहां पे भी लेटने या बैठने से दबाव पड़ता है प्रेशर सोर स्किन पे दवाव पड़ने की वज़े से तो होता ही है पर इसके अलावा तीन और रीजन है प्रेशर सोर के पहला जलने से, संशेशन ना होने की वज़े से हमें पता नहीं चलता और हमारी स्किन जल जाती है जो कि प्रेशर सोर में कनवर्ट हो जाती है दूसरा नमी से अगर हम किसी गीली जगह पे लेटे हैं या फिर हमने कपड़े ठीक तरीके से सुखा के नहीं पहने हैं तो उससे भी प्रेशर सोर हो जाता है तीसरा पूर डाइट जंग फूड तला हुआ खाना और लो नूट्रिशन डाइट लेने से स्किन में प्रॉब्लम हो जाती है जिससे भी प्रेशर सोर हो जाता है प्रेशर सोर के चार स्टेजे होते हैं पहले स्टेज में स्किन का कलर चेंज हो जाता है और वो रेड या डार कलर की हो जाती है और जब हम उसे प्रेस करते हैं तो वो वाइट कलर की नहीं होती रेड या डार कलर की ही रहती है दूसरे स्टेज में बाहरी तच्छा फट जाती है और चाला जैसा बन जाता है तीसरे स्टेज में बाहरी और अंदर की दोनों तच्छा खतम हो जाती है और एक बड़ा घाव बन जाता है चौथे स्टेज में स्किन और मसल दोनों डेट कर जाती है बोन डिस्ट्रोय हो जाता है और कभी कबार एप्सिस भी बन जाता है प्रेशर अलसर से लोगों की जान भी जा सकती है In fact हर साल approximately 60,000 लोगों की जान प्रेशर अलसर से चली जाती है और हर साल 1.000.000 प्रेशर सोर्ज के केसे जाते हैं डर तु नहीं गया? अरे घबराईये मत, इसका भी इलाज है और मैं आपको कुछ ऐसी चीजे भी बताऊंगी जिससे आप pressure sore होने से अपने आपको बचा सकते हैं सबसे पहले अगर आपको लगता है कि आपको pressure sore हो रहा है तो जिस भी जग़ा पे color change हो रहा है आपका skin का या फिर घाव बन रहा है आप उसको दबाव से बचाएं उस पर ज्यान दखें कि उस पर किसी भी तरह का दबाव ना पड़े उसके बाद आप डॉक्टर से consult करें आपके pressure sore के stage के according डॉक्टर उसका treatment करेंगे अगर आपका pressure sore उतना severe नहीं है तो डॉक्टर dressing, कुछ medicines और ointment recommend कर सकते हैं पर अगर आपका pressure sore severe stage पे है तो डॉक्टर आपको surgery के लिए भी suggest कर सकते हैं तो मैं आपसे यही recommend करूंगी कि अगर आपको थोड़ा सा भी doubt होता है कि आपको pressure sore है तो आप डॉक्टर से जरूर consult करें अब मैं आपको कुछ ऐसी चीज बताऊंगी जिसको नियम से follow करने पर आपको pressure sore नहीं होगा सबसे important चीज है pressure release करना अगर आप काफी देट तक wheelchair पे या कहीं पे बैठे हैं तो आप अपने muscle और skin पर pressure दे रहे हैं और sensation ना होने की वज़े से आपको यह पता ही नहीं चल पाता है और फिर यही pressure sore में convert हो जाता है तो आपको कुछ नहीं करना है बस हर 15 से 20 मिनट पे pressure release technique follow करनी है जो कि मैं अब आपको बताऊंगी सबसे पहले आपको एक side bend करना है 1 2 3 4 5 6 उसके बाद दूसरे side 1 2 3 4 5 6 फिर आगे 1 2 3 4 5 6 उसके बाद अगर आप push up कर सकते हैं तो wheelchair पे ऐसे पकड़ के या आप जिस जगह पे भी बैठे हैं 1 2 3 4 5 6 यह चीज आपको हर 15 से 20 मिनट पर follow करनी है इसके अलावा pressure release cushions भी आते हैं आप उसका भी use कर सकते हैं अगर आप complete bed rest पे हैं या जादतर समय आप लेटे रहते हैं तो आपको हर घंटे पे अपना position चेंज करते रहना हैं और आप air mattress का भी use कर सकते हैं जिसको pressure source से बचने के लिए बनाया गया है जब मैं complete bed rest पे थी तो मैंने भी air mattress का use किया था pressure source से अपने आपको बचानी के लिए सबसे जादा जरूरी है self observation आपको दिन भर में जब भी समय मिलें एक बार आप ये कर सकते हैं आपको बैसे एक mirror लेना है उसके बार पूरी अपनी body को इस तरह से चेक करना है और अगर आपको लगता है कि कहीं पे भी आपके body में color change हो रहा है या कहीं पे भी घौव बन रहा है तो आप दॉक्टर को तुरन consult करें last but not the least आप healthy और nutritious food खाये regularly पानी पीजिए और hyzine का ध्यान रखिए आपको pressure sore कभी नहीं होगा तो आज के लिए बस इतना ही फिर मिलते हैं next video में next topic के साथ अगर आपने मेरी पुरानी वीडियो नहीं देखी है तो उसका link आई बटन में है अगर आपको ऐसे contents और देखने है तो मेरे चैनल को subscribe कीजिए वीडियो को like कीजिए और ज्यादा से ज्यादा share कीजिए ताकि ये जरूरत मन तक पहुछ सके Thank you